Hello all and welcome to Recognition IAS। इस सेशन में हम लोग बात करेंगे Revision Series के बारे में। तो जो लोग भी नए हैं उनके लिए Revision Series क्या है, कैसे इसे यूज़ करना है, कैसे अपने प्रिपरेशन में आप इसे इफेक्टिव बना सकते हैं, इनके बारे में पहले हम लोग बातें करेंगे और फिर उसके बाद से हम लोग देखेंगे प्रिपरेशन की स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए। तो जो लोग भी प्रिपरेशन कर चुके हैं, सिलेबस एक बार कवर कर चुके हैं और Revision Series को फॉलो किए हुए हैं, तो उनके लिए भी क्या करना चाहिए, आगे कैसे प्रोसीड करना चाहिए उसको भी देखेंगे। और फिर लास्ट में कुछ आप लोगों के क्वेश्चंस जो आप लोगों ने सेंड किए हुए थे उनको भी हम लोग फटाफट देखेंगे। सबसे पहले Revision Series क्या है और कैसे इसे यूज़ करना है। Revision Series एक रिवीजन मॉड्यूल है जहां पर जब आप एक बार सिलेबस कवर कर लेते हैं, अपने बेसिक वीडियो जब कवर कर लेते हैं, उसके बाद से आप Revision Series को Short Notes के बनाने के लिए और साथ ही साथ में क्वेश्चन प्रैक्टिस के लिए यूज़ कर सकते हैं। कब इसे यूज़ करना है, तो जब आप एक बार सिलेबस कवर कर चुके हैं और geography को जब एक वन राउंड भी कंप्लीशन अगर आपने कर लिया है तो आप उसके बाद से Revision Series को फॉलो कर सकते हैं। Revision Series के माध्यम से आपको आइडिया लगेगा कि हमें कैसे कॉम्प्रिहेंड करनी है चीज़ें और मल्टीपल टॉपिक्स को कैसे आपस में लिंक करना है। तो जब भी आप एक बार सिलेबस कवर कर लें तो उसके बाद से Revision Series को यूज़ कर सकते हैं। Revision Series में बेसिकली हम लोगों ने यूज़ किया हुआ है पास्ट ईयर के क्वेश्चंस डिस्कशन के लिए। उसके पीछे सिंपल रीज़न यही है कि पहली बात वो upsc में पूछे गए हैं और दूसरी बात upsc के क्वेश्चन से आपको एक आइडिया लग जाता है कि आखिर में टोन ऑफ द क्वेश्चन किस तरीके से आ रहा है, किस टॉपिक को किस कंटेक्स्ट में पूछा जा रहा है, कैसे पूछा जा रहा है, किस ईयर में कौन से टॉपिक रेलेवेंट हो रहे हैं, क्या वो आज हमारे लिए रेलेवेंट है कि नहीं है। इन सब चीज़ों को हम लोग पास्ट ईयर के क्वेश्चन से एनालाइज कर सकते हैं। And this is probably the best part जहां पर आप अपने प्रिपरेशन को प्रैक्टिस के तौर पर कर सकते हैं। पास्ट ईयर क्वेश्चन से अगर आप क्वेश्चन को देखेंगे तो जो 2000 में या 2012, 2015 या जब भी क्वेश्चन आए हुए हैं, अगर आप उनको देखेंगे तो अगर आप क्वेश्चन को आज लिखेंगे तो आपको इक्वली रेलेवेंट लगेंगे ये सारे टॉपिक्स, क्योंकि ये सारे ही टॉपिक्स होते हैं जहां पर आपकी और गवर्नमेंट भी काम कर रही होती है और नए नए रिसर्च भी इसी दौरान में निकाले जाते हैं। तो इस वजह से पास्ट ईयर को क्वेश्चन को चूज़ करना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। और these are the standard questions, और स्टैंडर्ड क्वेश्चन को पिक करने के लिए भी पास्ट ईयर क्वेश्चन जो होते हैं वो सबसे अच्छे होते हैं। दूसरी चीज़, upsc किस एरिया में ज़्यादा फोकस कर रही है, कौन से कॉन्टेक्स्ट को लेकर के क्वेश्चन पिक कर रही है, टॉपिक्स क्या आ रहे हैं, इन सारी चीज़ों को भी हम लोग पास्ट ईयर के क्वेश्चन के ही बेसिस पर एनालाइज कर सकते हैं। तो इस वजह से भी पास्ट ईयर के ही क्वेश्चन को पिक किया गया है।
How good the revision series is, ये देखिए आप पे डिपेंड करता है कि कैसे आप Revision Series को यूज़ कर रहे हैं। अगर आप Revision Series को केवल और केवल एक मॉड्यूल के बेसिस पर देख रहे हैं तो आपको ये कभी हेल्प नहीं करेगी उतनी जितनी ज़्यादा आप इसे प्रैक्टिस सेशन के रूप में अगर यूज़ करेंगे तो करेगा। Revision Series को फॉलो करने के लिए आप क्वेश्चन को नॉर्मली जैसे आप लिखने के लिए बैठते हैं तो आप क्वेश्चन को खुद से प्रैक्टिस कर सकते हैं और फिर Revision Series को एक बार देख करके उससे रिलेटेड जो भी Short Notes हैं उनको प्रिपेयर कर सकते हैं और साथ ही साथ में क्वेश्चन के डिस्कशन के दौरान में जो चीज़ें बताई गई हैं, कुछ इनरिचमेंट पॉइंट्स बताए गए हैं, कुछ डेटा ओरिएंटेड चीज़ें बताई हैं, तो उन सब चीज़ों को आप यूज़ कर सकते हैं। तो जब आप प्रैक्टिस करेंगे, चीज़ों को जब आप लिखेंगे तो आपको एक आइडिया लग जाएगा कि आखिर हमें लिखना कैसे है। तो यहाँ से आपकी राइटिंग स्किल भी हैबिट डेवलप होगी और राइटिंग करनी कैसे है उसकी भी प्रैक्टिस हो जाएगी। तो यहाँ पर एक आंसर राइटिंग सेशन के तौर पर आप इन चीज़ों को यूज़ कर सकते हैं और जब आप इस वे में यूज़ करेंगे तो आपको Revision Series का काफ़ी फ़ायदा मिल जाएगा। क्या हम इसे मल्टीपल टाइम देखें या सिंगल टाइम देखना है? Revision Series एक ऐसी सीरीज़ है जहां पर बेसिकली क्वेश्चंस डिस्कस किए गए हैं। जब आप इसे मल्टीपल टाइम देखेंगे तो आपको कई सारे नए नए पॉइंट्स मिलेंगे। जैसे नॉर्मली क्या होता है कि आपने सपोज कोई एक क्वेश्चन लिखा, लिखने के बाद में जब आप उस क्वेश्चन को छोड़ देंगे, भूल जाएंगे, तो उसके बाद से आपको उतना फ़ायदा नहीं करेगा जितना ज़्यादा लिखने के बाद में चार दिन, पाँच दिन, एक हफ्ते बाद फिर से अगर उसी क्वेश्चन को पिक करेंगे तो फिर आपको नए कंटेंट मिल जाएंगे, नई चीज़ें मिल जाएंगे, नए डिमेंशंस मिल जाएंगे। उसके पीछे रीज़न ये होता है कि आप पर डे, हर दिन आपका एक लर्निंग डे होता है, हर दिन आप कुछ ना कुछ सीख रहे होते हैं, चाहे वो आप न्यूज़पेपर के थ्रू सीख रहे हैं, विजुअल या फिर ऑडियो मीडियम के माध्यम से सीख रहे हैं, या फिर बुक्स की वजह से सीख रहे हैं। तो जब भी आप हर दिन आपकी जब लर्निंग सेशन होती है तो अल्टीमेटली आपके पॉइंट्स भी नए नए आते जाते हैं, नए नए पॉइंट्स आते हैं तो उससे आप जो क्वेश्चंस होते हैं उसमें भी लिंकिंग काफ़ी अच्छी कर लेते हैं और इससे आपका टॉपिक भी स्ट्रांग होते जाता है और जो इसमें कंटेंट है वो भी अच्छे तरीके से आप कॉम्प्रिहेंड कर पाते हैं। तो इस वजह से आप मल्टीपल टाइम इसे देख सकते हैं और मल्टीपल टाइम देखने से आपको काफ़ी फ़ायदा भी होगा। How can I you how can I make it more effective? Effective बनाने के लिए देखिए तरीका आपका यही होना चाहिए कि एक बार आप एक बार सिलेबस कवर कर लीजिए। सिलेबस कवर करने के बाद में जब आप प्रैक्टिस कर रहे हैं क्वेश्चन की, आंसर राइटिंग स्किल डेवलप कर रहे हैं, तो उस समय आप यूज़ कर सकते हैं रिवीजन मॉड्यूल को। और यहाँ से जब आप रिवीजन करना शुरू करिए तो अल्टीमेटली सेशन से यूज़ करके, सेशन को देख करके अल्टीमेटली यहाँ से आप पॉइंट्स उठाइए और पॉइंट उठाने के लिए आपको अगेन कंटेक्स्ट भी पता चलेगा और एनरिचमेंट पता चलेगी और लिखना कैसे ये पता लग जाएगा। तो आप प्रैक्टिस करिए एक बार, प्रैक्टिस करने के बाद में इस सेशन को यूज़ करिए। सेशन को यूज़ करने के बाद में आप कंटिन्यूअसली इस पर प्रैक्टिस करते रहिए, बार बार इसको लिखते रहिए। एटलीस्ट जॉटिंग्स और फ्लो चार्ट्स तो आप बना ही सकते हैं। तो इन सब चीज़ों को यूज़ करेंगे तो आपको काफ़ी फ़ायदा हो जाएगा।
जो लोग नए हैं उनके लिए क्वेश्चन आता है कि हमें कैसे Geography को स्ट्रेटेजाइज करना चाहिए, कैसे हमें प्रिपेयर करना चाहिए। तो आइडियली सबसे पहले आपको सिलेबस कवर करना चाहिए। दो क्वेश्चन जनरली एस्पिरेंट के दिमाग में आते हैं, क्या हमें पहले सिलेबस कवर करना चाहिए या फिर हमें डेप्थ में शुरुआत से ही स्टडी करनी चाहिए, डिटेल्ड मैनर में स्टडी करनी चाहिए। देखिए, ये तो पर्सन टू पर्सन डिपेंड कर सकता है और कैसे आपने प्लान किया उस पर डिपेंड कर सकता है। आइडियली आपको सबसे पहले सिलेबस कवर करना चाहिए। एक बार जब आप सिलेबस कवर कर लेते हैं तो उससे आपको एक कॉन्फिडेंस आ जाता है कि मैंने एक बार सिलेबस तो कवर कर लिया है, now I am ready to at least attempt the questions. लेकिन अगर आप डिटेल्ड फॉर्मेट में जाएंगे तो फिर आपके हो सकता है सिलेबस भी कवर ना हो पाए और हो सकता है आपने कुछ ही चीज़ें पढ़ी हो लेकिन बहुत डिटेल्ड पढ़ी हो, लेकिन आपको यहाँ पर कितना अमाउंट आपने पढ़ा है उससे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता है, कितना वाइड एंगल आपने कवर किया वो ज़्यादा फ़र्क पड़ता है। तो सबसे पहले आइडियली आप लोग सिलेबस कवर करिए। सिलेबस के लिए बुक लिस्ट, सिलेबस और स्ट्रैटेजी, ये सारी चीज़ें इस बुक में डिस्कस, इस वीडियो में डिस्कस की गई हैं। ऊपर आई बटन बन के भी आ रहा होगा, वहाँ से भी आप पूरी प्लेलिस्ट को फॉलो कर सकते हैं और यहाँ से आपकी पूरी Geography का जो सिलेबस वाइज कंटेंट है वो आपका प्रिपेयर हो जाएगा। पेपर टू के लिए कई बार लोगों को दिक्कत यह आती है कि मैप मेकिंग कैसे करनी है, तो मैप मेकिंग इस सेशन में डिस्कस किया गया है। यहाँ पर आप जा करके ऊपर आई बटन आ रहा होगा, उस पर भी क्लिक करके आप मैप सेशंस को डिस्कस कर सकते हैं। यहाँ पर आपकी प्रैक्टिस हो सकती है। बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं होती हैं, लेकिन जो चीज़ें होती हैं वो यहाँ पर बताया गया है। तो इस सेशन को देख करके आपको आइडिया लग जाएगा कि हमें करना क्या है और कैसे करना है। एक बार जब आपने पूरा सिलेबस को कवर कर लिया और सारी चीज़ें जब एक बार एक बार आपने देख लिया है तो उसके बाद से आप Revision Series को फॉलो कर सकते हैं। Revision Series से आपको आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस हो जाएगी और एक बार आपको आइडिया लग जाएगा कि हमें करना क्या है और कैसे करना है। Short Notes भी आपके प्रिपेयर हो जाएंगे, जिससे कि जब आप प्रीलिम्स एक बार देख लेंगे तो प्रीलिम्स के बाद में आपको रिवीजन करने में काफ़ी आसानी हो जाएगी, काफ़ी ईजिली आप चीज़ों को कर ले जाएंगे। रिवीजन करने के बाद में देखिए आप पास्ट ईयर के क्वेश्चंस को भी फॉलो कर सकते हैं। पास्ट ईयर के क्वेश्चंस को करना इसलिए इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये कॉम्प्रिहेंसिव होता है। टॉपिक वाइज को टॉपिक वाइज क्वेश्चन करना और एक कॉम्प्रिहेंसिव मैनर में फुल लेंथ पेपर करना, दोनों में काफ़ी डिफरेंस होता है। जब आप टॉपिक वाइज करते हैं तो आपको पता रहता है कि इसी टॉपिक को यूज़ करना है, लेकिन जब आप कॉम्प्रिहेंसिव वे में करते हैं तो आपको पहले क्वेश्चन को आइडेंटिफाई करना होता है कि ये किस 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 टॉपिक से लिंक लिंक हो रहा है। तो जब ये काम आप करना शुरू करते हैं तो आप अपने आप को स्ट्रेटेजाइज करना शुरू कर देते हैं कि हमें कैसे प्रिपरेशन करनी है, कैसे क्वेश्चंस को अटेम्प्ट करना है, किस सेक्शन को चूज़ करना है, कौन सा सेक्शन हमारा स्ट्रांग है, कौन सा वीक है, और अकॉर्डिंगली आप यहाँ पर अपनी प्रिपरेशन को और बेटर तरीके से कर सकते हैं। तो आइडियली सबसे पहले आप सिलेबस कवर करिए, फिर Revision Series को फॉलो करिए यानी कि टॉपिक वाइज क्वेश्चंस करिए, और फिर लास्ट में आप इस सेशन के माध्यम से जो पास्ट ईयर के क्वेश्चंस है उसको देख सकते हैं। यहाँ पर भी पूरी प्लेलिस्ट तैयार है। यहाँ पर ट्वेंटी सेवनटीन से लेकर के ट्वेंटी ट्वेंटी तक के जो क्वेश्चंस हैं पास्ट ईयर के, पेपर वन पेपर टू दोनों डिस्कस किया गया है। प्लेलिस्ट में जाकर के आप चेक कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए, जब एक बार सिलेबस आप कवर कर लेते हैं तो उसके बाद से कुछ इनरिचमेंट की ज़रूरत होती है। इनरिचमेंट के लिए आप इन दो कोर्सेज को फॉलो कर सकते हैं। One is advance geography course, second is test series. दोनों Enrolment Based Courses हैं, तो Enrolment के बेसिस पर है, तो ये आप ऑलरेडी जा करके चेक कर सकते हैं, इस पर वीडियो बनी हुई है। अब आपके कुछ क्वेश्चंस ले लेते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन होता है कि स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए हमारी। देखिए, आप में से कुछ लोग होंगे जो न्यू कमर्स होंगे, न्यू एस्पिरेंट होंगे, जो अभी एग्जाम नहीं दिए होंगे, दूसरे होंगे जो लोग दे चुके होंगे या फिर कुछ गलतियां किए होंगे। तो देखिए, स्ट्रैटेजी आपकी यही होनी चाहिए कि आपके जो कंटेंट होना चाहिए या फिर जो भी बुक्स या जो भी आपने नोट्स बना रखे हैं वो पहले तो वो रेडी होना चाहिए और वो सिलेबस को कवर करता हुआ होना चाहिए। सिलेबस आपका छूटना नहीं चाहिए, क्योंकि सिलेबस का हर एक पार्ट, हर एक छोटे से छोटा टॉपिक भी इक्वली रेलेवेंट होता है एग्जामिनेशन के लिए। तो सबसे पहले आप अपने नोट्स को प्रिपेयर करिए। नोट्स को प्रिपेयर करने के दौरान में कुछ बेसिक बुक्स को आप फॉलो करिए और इस नोट्स के साथ साथ, क्योंकि नोट्स आपकी बहुत बल्कि होती है, थाउजेंड पेज की नोट्स होगी आपकी, तो इसको केवल नहीं, आपको एक शॉर्ट नोट भी बनाना है। हंड्रेड पेज की आपको, मतलब थाउजेंड पेज को हंड्रेड पेज में कन्वर्ट करना है और वो आपको हेल्प करेगी जब आप प्रीलिम्स के बाद रिवीजन करेंगे तो, तो उसमें आपको काफ़ी हेल्प करेगा। तो इस वजह से आपकी स्ट्रैटेजी यही होनी चाहिए कि पहले आप अपने नोट्स को बनाएं, पूरी सिलेबस वाइज बनाएं, फिर उसके बाद से Short Notes बना करके रखे रहें और पास्ट ईयर के क्वेश्चन को एक बार अटेम्प्ट किए रहें कम से कम। इससे क्या होगा, ये सारी चीज़ें जब प्रॉब्लम से पहले अगर आप किए रहेंगे तो आपको एक कॉन्फिडेंस रहेगा कि आपका जो optional सब्जेक्ट है वो तो प्रिपेयर्ड है, बस उसे क्या होगा प्रीलिम्स के बाद में एक बार एक ब्रशिंग करने की ज़रूरत पड़ेगी और वो आप अपने एक बार जब नोट्स पढ़ लेंगे और Short Notes पढ़ेंगे तो आपको ईजिली सारी चीज़ें वापस से याद आ जाएंगी, सारी चीज़ें आपकी इक्वली रेलिवेंट हो जाएंगी। किस मैगजीन को हम लोग रीड करें? अब देखिए, यहाँ पर मार्केट में बहुत सारी मैगजीन है जो कि geography से रेलेवेंट भी है और geography से इररिलेवेंट भी है। हर एक मैगजीन को फॉलो कर पाना, पढ़ पाना लगभग इम्पॉसिबल है। तो इसमें आपको करना ये चाहिए कि सबसे पहले आप स्टैटिक सब्जेक्ट, जो आपके स्टैटिक टॉपिक्स हैं, जो आपके सिलेबस वाली चीज़ें हैं, पहले उसको कवर करिए, करंट अफेयर्स को कवर करिए, न्यूज़पेपर को कवर करिए। जब इन सारी चीज़ों को करने के बाद में आपके पास समय मिलता है तब आप मैगजीन पढ़ सकते हैं। मैगजीन के लिए बहुत सारी मैगजीन्स हैं, योजना, कुरुक्षेत्र, geography फॉर यू, तो बहुत सारी मैगजीन है, लेकिन हर एक मैगजीन को फॉलो करना ये इम्पॉसिबल टास्क होता है। दूसरा ऑप्शन ये आता है कि जिस्ट पढ़ लेते हैं, वेब पर जिस्ट भी अवेलेबल है। तो देखिए, जिस्ट पढ़ने से आपको उतना फ़ायदा नहीं होगा जितना ज़्यादा आप खुद से ओरिजिनल कंटेंट जब आप पढ़ेंगे। जिस्ट जब लिखी जाती है तो उसका एक अलग कंटेक्स्ट होता है, उसको लिखने वाले के अलग थॉट्स होते हैं। लेकिन जब आप ओरिजिनल कंटेंट पढ़ते हैं तो आपको मल्टीपल डिमेंशंस कवर हो जाते हैं, मल्टीपल डिमेंशंस आपको पता लग जाते हैं। तो पहले आप ओरिजिनल कंटेंट पढ़िए, कम पढ़िए लेकिन ओरिजिनल पढ़िए। इससे आपकी राइटिंग स्किल भी, हैबिट जो राइटिंग स्किल है वो भी काफ़ी अच्छी इंप्रूव हो जाएगी और साथ ही साथ में आपको लिखने का तरीका और डिफरेंट डिफरेंट डिमेंशंस भी मिलते जाएंगे। जब आप जिस्ट पढ़ेंगे तो उससे आपके पास पॉइंट तो बहुत सारे आ जाएंगे, लेकिन आपको ये नहीं समझ में आएगा कि हमें लिखना कहाँ पर है। लेकिन जब आप ओरिजिनल कंटेंट पढ़ेंगे तो आपको ये भी समझ में आ जाएगा कहाँ कहाँ पर हम इसे यूज़ कर सकते हैं।
तो बहुत मैगजीन वगैरह फॉलो करने की ज़रूरत नहीं है, कोई भी एक, एक मैगजीन उठा सकते हैं, कोई भी एक उठा सकिए और उसको बस फॉलो करते रहिए, उनकी चीज़ों को उठाइए। एक तो ये। सेकेंड थिंग, हर एक मैगजीन को वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ना है, आपको टॉपिक वाइज पढ़ना है। जैसे अभी हम लोगों ने एक क्वेश्चन डिस्कस किया हुआ था river basin and command area approach को लेकर के, अब उस पर रिलेटेड एक वेब पे काफ़ी अच्छा मटेरियल अवेलेबल था जो कि टेलीग्राम में शेयर भी किया गया था। तो आपको ऐसे टॉपिक्स उठाना है, मैगजीन से पढ़ना है, वेब पे थोड़ा सा सर्च कर लेना है, क्योंकि ये सब टॉपिक बहुत रेलेवेंट होते हैं और बहुत ही डायनेमिक होते हैं, इनको पढ़ना काफ़ी ज़रूरी होता है, डिटेल्ड में पढ़ना काफ़ी ज़रूरी है। तो इस वजह से थोड़ा ये काम करेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। लेकिन सबसे पहले आप कवर करिए अपना स्टैटिक, साथ ही साथ में करंट अफेयर्स और जो भी GS की चीज़ें हैं, क्योंकि GS भी बहुत इंपॉर्टेंट है। केवल optional के बदौलत आप एग्ज़ाम नहीं क्लियर कर पाएंगे, तो GS को भी ध्यान देना है। इन सब चीज़ों के बाद में जब टाइम मिले तब आप मैगजीन पढ़िए, और जितना टाइम मिले उतना ज़्यादा आप पढ़ सकते हैं। सोर्सेज क्वेश्चन के हम लोग क्या ले सकते हैं? सोर्सेज देखिए, पास्ट ईयर के क्वेश्चन उठाइए। पास्ट ईयर को आपने कर लिया तो उसके बाद से आप फिर ये सोचेंगे कि हम और क्या कर लें। देखिए, बहुत ज़्यादा क्वेश्चन भी ऐसा नहीं करना है। जो पास्ट ईयर में क्वेश्चन आए हैं उन्हीं को आप इंडिविजुअल बेसिस पर पिक कर सकते हैं। जैसे कई क्वेश्चन है जो बहुत लेंदी लेंदी बड़े बड़े क्वेश्चन हैं, आप उनको उठाइए, उनको ब्रेक करिए, क्वेश्चन को ब्रेक करके फिर आप छोटे छोटे मैनर में लिखना शुरू करिए, उसका प्रेजेंट कंटेक्स्ट देखना शुरू करिए। तो पास्ट ईयर क्वेश्चन को ही आपको वापस से रीमोडिफाई करके खुद से ही आपको एक चैलेंज लेना है और उसको लिखना है। क्योंकि मार्केट में देखिए ना तो कोई ऐसी बुक है, ना तो ऐसा कोई मटेरियल जो आपको क्वालिटी स्टैंडर्ड क्वेश्चन प्रोवाइड करे। तो या तो आप बुक्स के मैगजीन से आप खुद से क्वेश्चन फ्रेम करके खुद से लिखिए, या फिर आप दूसरा तरीका ये ले सकते हैं कि पास्ट ईयर के क्वेश्चन को ही उठाइए और उसको वापस से खुद से रिस्ट्रक्चर करके, खुद से इंडिविजुअलिस्टिक अप्रोच लगा करके आंसर्स को लिखिए। तो इससे आपको फ़ायदा होगा। यहाँ से क्वेश्चन आपको एक तो क्वेश्चन बनाने की टेक्निक पता लगेगी और दूसरी चीज़ हेल्प होगा कैसे हमें लिखना है। क्या हमें करंट अफेयर्स के नोट्स बना लेने चाहिए? देखिए, आइडियली यू शुड मेक. करना क्या चाहिए आपको, जब भी आप Short Notes वगैरह बना रखे हैं, Revision Series के दौरान में आपने Short Notes बनाए होंगे, तो जो आपने Short Notes बनाए हैं वहीं पर आप जो भी करंट अफेयर्स उस टॉपिक से रिलेटेड है वहीं पर आप स्टिकी नोट चिपका करके वहाँ पर वो करंट अफेयर लिख दीजिए शॉर्ट फॉर्मेट में, ताकि जैसे ही वो कीवर्ड आप देखिए तुरंत आपको पूरी चीज़ याद आ जाए। तो इस तरीके से आपकी थोड़ी सी पेस्टिंग होगी Short Notes पे, लेकिन वो जो शॉर्ट नोट होगा वो अपने आप में बहुत इनरिच्ड और बहुत ही क्रिस्पी मटेरियल होगा, जो कि आपके लिए प्रीलिम्स के बाद बहुत फ़ायदा करेगा जब भी आप एग्जाम देने जाएंगे। तो देखिए, सौ हंड्रेड पेज की जो मैगजीन होगी, हंड्रेड पेज का जो आपके खुद के नोट्स होंगे, उसे रिवाइज़ करना बहुत ईजी होता है। और एक तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट भी होता है, कम पेज है और आसानी से हो भी जाता है, बल्कि होता है तो उठाने में भी दिक्कत होती है।
केस स्टडीज़ को हमें कैसे पिक करना है? देखिए, केस स्टडी के लिए मैगजीन्स, करंट अफेयर्स मटेरियल्स या फिर न्यूज़पेपर, हर जगह पर केस स्टडी आती रहती है। तो ऐसा नहीं है कि आप केस स्टडी के पीछे भागें और कहें कि मुझे केस स्टडी चाहिए, केस स्टडी चाहिए। आपके पास चारों ओर केस स्टडीज़ ही केस स्टडीज़ हैं। बस हर एक घटना के, हर एक इवेंट के अकॉर्डिंग आपको एक केस स्टडी प्रिपेयर कर लेना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर बात करें, कोविड के दौरान में राजस्थान मॉडल काफ़ी फेमस हुआ था, दिल्ली मॉडल फेमस हुआ था, तो आपको पता होना चाहिए कि ये मॉडल्स क्या हैं and how can we use. Regional development में इन सारे मॉडल को आप यूज़ कर सकते हैं। सिमिलरली स्लम्स के बारे में अगर बात करें तो धारावी मुंबई का है, वहाँ पर आपको पता होना चाहिए। तो इस तरीके के जो छोटे मोटे केस स्टडीज़ वगैरह हैं जो आपको नॉर्मली न्यूज़पेपर में मिल जाएंगे, इसको आप यूज़ कर सकते हैं अपने इस कंटेंट इनरिचमेंट में। तो इस तरीके से जब भी Short Notes बनाइए वहाँ पर इसी तरीके की केस स्टडी को बना करके आप लिख सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन, किस बुक को हम लोग रिफ़र करें? सबसे पहले आप जितने भी बेसिक बुक्स हैं जो कि बताए गए थे सेशन नंबर वन में, पहले आप उन बुक्स को कवर कर लीजिए। जब आप उन बुक्स को कवर कर लेंगे तो उसके बाद से अगर आपको लगता है कि अब उन बुक्स से नई चीज़ हम इन निकाल नहीं पा रहे हैं, एक्सप्लॉइट नहीं कर पा रहे हैं, तब आप वहाँ से कुछ दूसरी बुक को कवर कर सकते हैं। बहुत ज़्यादा बुक्स के पीछे भी आपको नहीं भागना है, आपको पीछे भागना है टॉपिक और सिलेबस के। सिलेबस आपका कवर होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ यही है। तो जब एक बार आपने बेसिक बुक्स कवर कर ली, बेसिक बुक कवर करने के बाद में कुछ बुक्स को आप पढ़ सकते हैं। जैसे सपोज आपने सविंदर सिंह पढ़ लिया, रूपा मेड सिंपल पढ़ लिया, अब इसके बाद से आप जा सकते हैं कि थॉर्नबरी पढ़ सकते हैं या स्ट्रॉलर पढ़ सकते हैं। लेकिन जो भी बुक पढ़िए टॉपिक वाइज पढ़िए, वर्ड टू वर्ड आपको नहीं पढ़ना है, सारी चीज़ें आपको नहीं पढ़नी होती हैं। तो I guess आपके सारे क्वेश्चंस यहाँ पर बताए जा चुके हैं। तो बाकी इन दोनों सीरीज़ को आप फॉलो कर सकते हैं अपनी प्रिपरेशन को और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए। So these are the series that you can follow and best of luck from our side. Do well in your examination. Thank you so much.